So let's understand moon today that how moon works and how the conjunctions of moon and how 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 to balance your moon basically. बहुत सारे केसेस के अंदर मैं देखता हूँ कि जब मुझे चंद्रमा के अंदर राहु की दशा दिखती है, राहु के अंदर चंद्रमा की दशा दिखती है, बहुत सारे लोग होते हैं जो बहुत इम्बैलेंस हो जाते हैं, उनकी लाइफ के अंदर मल्टीपल लेवल्स पर प्रॉब्लम आ जाती है। राहु के अंदर चंद्रमा की जब दशा चलती है और अगर चंद्रमा हेवीली अफ्लिक्टेड है और एक आप फैमिली के चार्ट चेक करते हो कंप्लीट तरीके से और अगर वो कहीं ना कहीं कनेक्टेड हुआ तो मदर को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। इंसान जो होता है कहीं ना कहीं बहुत डिस्टर्ब हो जाता है मेंटली। एक बात आपको बहुत अच्छे से समझ आ जानी चाहिए अभी तक एस्ट्रोलॉजी के अंदर, आपके सारे ग्रह अगर खराब हो बट अगर आपका चंद्रमा बहुत बलशाली तरीके से बैठा हो और बहुत ब्लेसिंग हो उस चंद्रमा के ऊपर, बहुत अच्छे एस्पेक्ट हो, आप इस जीवन को किसी ना किसी तरीके से निकाल जाओगे। Because it is all about illusion. हम एक दुनिया के अंदर ऐसी, रूमी जो कहता है कि हम एक ऐसी दुनिया के अंदर रहते हैं जहां पर हमें ऐसे लगता है कि हम रियल के अंदर रह रहे हैं, बट हमारे पास समय बहुत कम है, हमारे पास ज़्यादा समय है नहीं एक्चुअली। आप सच में दो मिनट के लिए सोच कर देखिए कि you only have seventy summer, seventy winter, seventy springs, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं। इससे अगर जी भी जाओगे तो अस्सी साल जी जाओगे, नब्बे साल जी जाओगे। और आज का तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट जो है इंडिया का वो तो सिक्सटी फाइव पर आ चुका है, दो साल पहले वो सिक्सटी सेवन था। So you see that there is there is nothing, we are all living in an illusion. और बहुत जल्दी टाइम जाने वाला है, चाहे वो अच्छा टाइम हो या चाहे वो बुरा वक्त हो, दोनों ही वक्त बहुत ईजिली कट जाएंगे। बट चंद्रमा एक ऐसा प्लैनेट है जो समय से अधीन, समय से आगे चलता है ये प्लैनेट। आप समझिए कि हमें तकलीफ कब होती है, जब हम समय से ज्यादा प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। और अगर किसी का समय है, चंद्रमा अगर किसी का बैलेंस हो गया, जो समय को कहीं ना कहीं निर्धारित करता है, आपके तिथि समय के अनुसार निर्धारित होती है और तिथि चंद्रमा चंद्रमा से ही आप देख सकते हैं। तो अगर आप अपने चंद्रमा को बैलेंस कर ले तो आप समय को बैलेंस कर लेंगे। समय को रोका नहीं जा सकता, समय को आप पकड़ कर नहीं रख सकते, बट आप अपने चंद्रमा को बैलेंस करके रख सकते हो। जब तक आपकी अच्छी दशा है तब तक आप बैलेंस्ड तरीके से रह पाओ। देखिए, कुंडली के अंदर आपके परसेप्शन के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंड करता है। एक इंसान है जिसको सौ रुपए मिले हैं नीचे पड़े हुए, और एक इंसान है जो उसको भी सौ रुपए ही मिले, बट एक इंसान है जो बिल्कुल खुश नहीं हो रहा क्योंकि उसके लिए बहुत कम है सौ रुपए, और एक इंसान है जो बहुत खुश हो रहा है, जिसको सौ रुपए मिल गए वो बहुत खुश होगा, वो जाकर दुनिया में बांटेगा वो पैसे, बहुत खुशी के से रहेगा वो। बट दोनों के अंदर परसेप्शन क्या है, मतलब दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है कि एक का चंद्रमा अच्छा है और एक का चंद्रमा अच्छा नहीं है। इट इज, ये आपको क्लीशे लगेगा सुनने के लिए जो बहुत लोग बोलते हैं when a glass is half filled of water, क्या बोलेंगे आप उसको कि it is it half filled और इट इज हाफ एम्प्टी। तो जो लोग हाफ फिल्ड बोलेंगे वो ऑप्टिमिस्टिक लोग होते हैं। तो चंद्रमा आपके ऑप्टिमिज्म को भी रिप्रेजेंट करता है। जो लोगों के अंदर गिव अप नहीं करते, जो लोग जो लोग कंटिन्यूसली लगे रहते हैं, जो लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, जो लोग अपनी बात, अपनी मन की बात रखने से डरते नहीं हैं, वो आप देखेंगे कि चंद्रमा उनके कुंडली के अंदर बली होता है। अब देखिए कि चंद्रमा जरूरी नहीं है कि हर एक का हर एक समय के टाइम पर बली हो, क्योंकि हर एक का कोई ना कोई सेंसिटिव पॉइंट होता है। Everybody in this world has has a sensitive sensitive point.
जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे तो किसी को अपने लव रिलेशनशिप के अंदर होगा, किसी को अपने मदर के साथ होगा, किसी को अपने फादर के साथ होगा, किसी को अपने दादाजी के साथ होगा, बट वो सेंसिटिव पॉइंट ऐसा होता है चंद्रमा का कि वहाँ पर अगर जाकर कोई हिट कर दे तो चंद्रमा आपका डिसबैलेंस हो जाता है। Very very important to understand this कि चंद्रमा कुंडली के अंदर जब भी डिसबैलेंस होगा तब आप भोग की प्राप्ति नहीं कर पाएँगे। कोई भी प्रकार का भोग हो आप प्राप्त नहीं कर पाएँगे उस भोग को। आपके पास सौ करोड़ रुपए क्यों ना हो, आपने देखा होगा बड़े अमीर अमीर लोग होते हैं, सौ करोड़, दो सौ करोड़, पांच सौ करोड़ लोग होते हैं, बट वो कहीं ना कहीं सुसाइड कर लेते हैं जाकर, आ, कुछ खराब कर लेते हैं, किसी को मार देते हैं, अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट नहीं करते, क्योंकि वो मेंटली डिस्टर्ब हो रहे हैं। कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होने के कारण आप देखेंगे कि चंद्रमा जब डिसबैलेंस हो जाता है तब सब कुछ होने के बाद भी आपके पास कुछ नहीं है, आप वैसा समझ जाइए। तो चंद्रमा को कुंडली में बैलेंस करना जरूरी है। जैमिनी सूत्र में से I guess Jaimini या बीपीएचएस में से एक सूत्र है, मैं उसी को पढ़ रहा था and I was just decoding के क्या, because whenever I have, जब मैं कोई डाउट सॉल्व नहीं कर पाता हूँ, so I just remember my teacher and I try to ask him, I try to ask God, I either I go for swimming और I read the shastra. ये चार ही जगह पे से, या फिर गीता पढ़ो, इन चार ही जगह से आपको, इन चार पांच जगहों से ही आपको आंसर मिलने वाला है। So of course the swimming is not for everyone, uh, that is, that is because I do it for the moon element any which ways. Coming back to the point, so, um, I was reading certain things about moon and how to, फिर मैं चार्ट्स लेकर बैठा था, फिर मैंने वो कुछ, uh, तीस चालीस चार्ट पर अप्लाई भी करके देखा किस तरीके से होता है। मेरे पास जो टेस्टिमनी है चार्ट्स की, and I was just researching on this. तो आप देखेंगे कि हर एक कुंडली के अंदर जब भी इंसान का अच्छा समय आता है तब वो अच्छे समय को अप्रिशिएट नहीं करता। मैंने आई I seen जितने भी लोगों से मैंने बात की है जिनका बहुत अच्छा समय चल रहा है, ऐसे नहीं है कि कंसल्टेशन लोग तभी लेते हैं जब उनको कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है। कंसल्टेशन लोग अच्छे समय के बाद और अच्छा समय कब आएगा वो भी पूछने के लिए लेते हैं कई बार। सो, हम लोग ऐसे बै-, मैं बैठ के चार्ट्स देख रहा था कि इसकी ये दशा चली, ये इस तरीके से हुआ, व्हाटएवर। तो मैंने देखा कि जब इंसान का बुरा समय आया, इंसान रो रहा है, पटक रहा है, बहुत उसको खराब फील हो रहा है and everything is happening, but जब अच्छा समय चल रहा है तब वो उसका नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि सर भगवान की दया से सब अच्छा चल रहा है, बट आगे और अच्छा कब होगा और मैं किस तरीके से आगे बढ़ पाऊंगा उसको लेकर। And I was just checking this कि चंद्रमा जब भी आपका अच्छा समय लाएगा भी, तभी भी आप देखेंगे कि चंद्रमा के चंद्रमा के ऊपर जिस भी प्लैनेट का इन्फ्लुएंस है, इंसान वो इन्फ्लुएंस की एक्टिविटीज कर रहा होता है तभी उसका अच्छा समय आ पाता है। और जो अप्रिशिएट नहीं करता उसका चंद्रमा कभी अच्छा नहीं हो सकता। जो ऑप्टिमिज्म को नहीं देख सकता लाइफ की, उसका चंद्रमा कभी अच्छा नहीं हो सकता। जैसे कि आप अगर रोड के ऊपर चल रहे हो और आप देख रहे हो कि आप एक बस के अंदर हो, आपको एक कार के अंदर ट्रैवल करना है, बट आपको दूसरा साइड देखना पड़ेगा कि यार कोई इंसान शायद से चल कर जा रहा है रोड के ऊपर और मेरे पास एटलीस्ट बस तो है। अगर ये आपने परसेप्शन रखने चालू कर दिया तो चंद्रमा आपका बेटर होने लग जाएगा। You always have to look at the brighter side of things. ये बेसिक रेमेडी है चंद्रमा की। अब इन डिटेल समझने की कोशिश करते हैं कि चंद्रमा को आप किस तरीके से प्लैनेटरी कॉम्बिनेशंस में बैलेंस कर सकते हैं।
ओके, सो सबसे पहले शुरू करते हैं चंद्रमा से और बुध से, कि अगर आपकी कुंडली के अंदर चंद्रमा और बुध का कंजंक्शन हुआ तो वो किस तरीके से काम करेगा और आपको उसको किस तरीके से बैलेंस करना चाहिए। अब आप समझिए बुध किन चीजों का कारक है। Let me know in the comment section, बताइए कि बुध किन किन चीजों का कारक है। Write it down, will also see the remedy. Write it down, Budh किन चीजों का कारक है। Intelligence, communication, no. Wisdom is, uh, Jupiter. Speech, brain, yes. Voice to some extent, yes. Education, yes. The primary childish, yes. Communication, youthfulness, yes. Technical, yes. Intellectual, yes. Technical skills, yes. Business, yes. Okay. अब आप समझो मून किस चीज का कारक है। मून आपके इमोशन का कारक है। बेसिकली मून आप किस तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस करते हो, आपका बेसिक एक्सप्रेशन ऑफ थॉट क्या है, मून उसको रिप्रेजेंट करता है। जब भी बुध और मर्क्यूरी का पॉजिटिव कॉम्बिनेशन बनेगा किसी भी चार्ट के अंदर, ऐसा इंसान बिजनेस माइंडेड होगा, ऐसा इंसान दूसरों, दूसरों को, दूसरों को, दूसरों के इमोशंस को इतना अच्छे तरीके से समझ लेगा कि वो उससे बिजनेस जनरेट कर सकता है। तो जितने भी आपने बड़े से बड़े स्कैमर्स देखे होंगे या जितने भी आपने बड़े से बड़े बिजनेसमैन देखे होंगे, सभी के चार्ट के अंदर आपको बुध और, अ, चंद्रमा का कोई ना कोई संबंध देखने मिलेगा, क्योंकि बुध जो है वो आपके बिजनेस को रिप्रेजेंट करता है, वो आपके इंटेलेक्ट को रिप्रेजेंट करता है और चंद्रमा इमोशन को रिप्रेजेंट करता है। This is one of the most powerful combinations in astrology. भी कुंडली के अंदर मैं देखता हूं कि बुध चंद्रमा साथ में है, लोग कई बार कहते हैं कि अच्छा कंजंक्शन नहीं है, ये पॉजिटिवली काम नहीं करेगा, बट अगर ये पॉजिटिव साइंस के अंदर बैठा हुआ है, जुपिटर अगर इसको एस्पेक्ट कर ले, कहीं ना कहीं positive influence, basic positive influence अगर यहां पर है, तो ये इंसान को बहुत बड़ा बिजनेसमैन बना सकता है। एंड जब आप कुंडली के अंदर आप चेक करते हो कि कोई, कोई आकर अगर आपको पूछता है कि इंसान को बिजनेस करना चाहिए या फिर जॉब करनी चाहिए, when the person wants to do business और जॉब, अगर ये आपसे आकर कोई पूछता है तो आपको ये कॉम्बिनेशन को देखना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज को समझना कि अगर आपके कुंडली के अंदर बुध और चंद्रमा साथ में बैठे हुए हैं तो आप लोगों को, लोगों के इमोशंस को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हैं और from that you can make a business. Now it is not necessary कि जब आप इमोशनल बिजनेस कोई बनाने की कोशिश कर रहे हो तब वो खराब ही बनेगा। ऐसे लोग बहुत अच्छे साइकोलॉजिस्ट होते हैं, ऐसे लोग बहुत अच्छे टीचर्स बन सकते हैं क्योंकि वो इमोशंस को समझते हैं, ऐसे लोग बहुत, बहुत अच्छे थेरेपिस्ट हो सकते हैं, ऐसे लोग बहुत अच्छे चिल्ड्रन टीचर जो होते हैं, जो बच्चों को पढ़ाते हैं, बहुत अच्छे हो सकते हैं वो। तो ऐसे मल्टीपल फील्ड्स के अंदर ये इंसान काम कर सकता है। और जब कुंडली के अंदर चंद्रमा बुध का कॉम्बिनेशन बनता है तब मैं ऐसे लोगों को हमेशा कहता हूं कि आप कोई ना कोई साइड बाय साइड अपना छोटा मोटा बिजनेस शुरू करो, क्योंकि आपको बहुत सीखने मिलेगा। आप लोगों के इमोशंस को पढ़ पाओगे और उसको एक वे के अंदर ट्रांसमिट कर पाओगे। सी, जैसे कि कुछ लोग होते हैं जो इमोशन तो समझ पाते हैं बट अपने इमोशन को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। ये ऐसे लोग होंगे जो इमोशन को समझेंगे भी और इमोशन को एक्सप्रेस भी कर पाएंगे। बट यहां पर देखना बहुत ज्यादा जरूरी है कि चंद्रमा बली है या बुध ज्यादा बली है। अगर ये केस के अंदर बुध देवता अगर ज्यादा बली हो गए तो इंसान स्टेबल रहेगा, बट अगर चंद्रमा ज्यादा बली हुआ तो ऐसा इंसान ओवर शेयर करेगा, ऐसा इंसान अपनी सारी बातें लोगों को बता देगा, ऐसा इंसान बहुत ज्यादा प्योर हार्टेड भी हो सकता है।
आप हमेशा यहाँ पर देखेंगे कि अगर चंद्रमा जुपिटर के साइन के अंदर बैठा है, बुध अगर जुपिटर के साइन के अंदर आकर बैठा है और फिर चंद्रमा के इन्फ्लुएंस के अंदर आकर बैठा है, तो यहाँ पर प्रॉब्लम देखने मिल सकती है। This, this person is a over sharer, ये अपने सारे सीक्रेट्स लोगों को बता देगा, ये बहुत खुले मन का होगा और ये कहीं ना कहीं जाकर इसको आगे जाकर प्रॉब्लम दे सकता है। Very clean hearted people as well. But अगर यही नेगेटिव कॉम्बिनेशन के अंदर बनता है तो लोगों के इमोशंस को यूज करके उससे अपना बिजनेस बनाना और मैनिपुलेट करना। मैंने ऐसे कई सारे चार्ट्स देखे हैं, अ, मतलब how can I से, मतलब जैसे कि मेरे एरिया के अंदर एक पुलिस वाला था, तो not, not even a police वाला, मतलब वो पुलिस वाले बनने की एक्टिंग करता था। I knew him for, for very long time. जब उनका चार्ट देखने मिला, I have known certain people like this. Circle में भी मैं कुछ लोगों को जानता हूँ जो मुझे पता है सारे गलत धंधे करते हैं। कोई वेप्स बेचता है, कोई किसी को झूठ बोलकर कोई धंधा कर रहा है, कोई किसी का पैसा खा रहा है। आप देखते हो बट आप बोलते नहीं हो। बट मैं सिर्फ चार्ट्स मांग लेता हूँ और मैंने हर जगह पर देखा है कि चंद्रमा के ऊपर बुध का इन्फ्लुएंस था। ठीक है, चंद्रमा क्योंकि चीटिंग का भी कारक होता है और बुध आप देखेंगे बिजनेस का कारक होता है, तो चीटिंग करके बिजनेस बनाना, उसके अंदर भी आप यही देखेंगे। और अगर चंद्रमा बली हो जाए तो बहुत क्लीन हार्टेड हो सकता है और सब कुछ बोल सकता है। और अगर ये बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है, पर्सन इसके अंदर अगर एथिकल अगर पर्सन बनता है तो वो बहुत बड़ा बिजनेस बना सकता है। ओके, सो आई होप आपको बेसिक समझ में आ गया होगा। अब इसको बैलेंस किस तरीके से करना है, देखिए कि चंद्रमा को बैलेंस करने के लिए you always keep, you always have to keep learning certain things. जितना आप सीखने की कोशिश करेंगे, जितना आप सीखेंगे, उतना आपको जीवन के अंदर फायदा फायदा देखने मिलेगा। बुध जो होता है वो नई चीजों को सीखने का कारक होता है। बुध पंचम भाव के अंदर इंसान को एक राजा बना सकता है, दूसरे भाव के अंदर इंसान को एक राजा बना सकता है। क्यों? क्योंकि दूसरे और पंचम के अंदर आप देखेंगे बृहस्पति का बहुत ज्यादा इंफ्लुएंस है। पंचम के अंदर आप देखेंगे कि बृहस्पति का दूसरा घर माना गया है और दूसरे भाव के तो कारक वो वैसे भी बनते हैं। तो इंसान जितना सीखेगा, जब भी आपको ऐसा लगेगा, च-, ज-, अगर आपके चंद्रमा पर, अगर आपको चंद्रमा बैलेंस करना है, so topic is balancing moon, today's topic. So अगर आपको अपने मून को बैलेंस करना है और वो बुध के साथ है, और अगर आपको बहुत इंबैलेंस फील हो रहा है, आप ओवर शेयर कर रहे हो, आपके मन में नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, स्टार्ट लर्निंग न्यू थिंग्स। जितना आप नई चीजों को सीखोगे उतना आपको यहां पर प्रॉफिट देखने मिलेगा, उतना आपका माइंड स्टेबल होते, होते जाएगा। अगर आपको प्रे करना है तो आपको बाल गणपति को प्रे करना चाहिए, इससे भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने मिलेंगे। आप प्लांटिंग भी कर सकते हैं और आप किसी ट्री प्लांटेशन की जो ड्राइव्स होते हैं उनके अंदर भी आप हिस्सा ले सकते हैं, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने मिलेंगे। मैं आपको सारी रेमेडीज यहां पर फ्री ऑफ एनीथिंग, मतलब I am just giving out all the remedies, kindly write down the remedies और I save, save this session any which ways, ताकि अगर आपके कुंडली में कॉम्बिनेशन नेगेटिवली काम कर रहा है तो आप ताकि इसको सुधार पाएं। ठीक है, now let's come to moon and Jupiter. Now see the moon जो है वो जुपिटर का एक बहुत अच्छा दोस्त है, बहुत अच्छा एक उनके बीच में एक संबंध है। बट मून और जुपिटर कई बार कुंडली के अंदर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर को भी बता सकता है या फिर मदर की हेल्थ को खराब होते हुए भी बता सकता है। Very very important to understand. वो स्टोरी आपको कभी नहीं भूलनी है जो स्टोरी चंद्रमा की, बुध की और जुपिटर बृहस्पति देव की जो स्टोरी है, जो मैंने उस स्टोरी को कई बार ब-, दोहराया हुआ है, तो I will not repeat it again. So I hope आपको स्टोरी पता होगी।
सो, आप देखेंगे जब भी ये कॉम्बिनेशन नेगेटिव तरीके से मैनिफेस्ट करेगा तब आप देखेंगे और मून अगर ज्यादा स्ट्रांग हो जाए या फिर मून जुपिटर को फॉलो करने की जगह जुपिटर अगर मून को फॉलो करने लग जाए डिग्रीकली, यानी कि, अ, फॉर एग्जाम्पल आपका जो चंद्रमा है वो 16 डिग्री का है और जुपिटर जो है वो 3 डिग्री का है, यहां पर फासला भी ज्यादा है और चंद्रमा खराब कंडीशन के अंदर बैठा हुआ है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल चंद्रमा और जुपिटर साथ में आकर आपके बैठ गए वृश्चिक राशि के अंदर और मंगल खराब तरीके से बैठा और शनि इसको आस्पेक्ट कर ले, ओके, ये हो गया, this is a basic combination which is not very good. तो ऐसे केसेस के अंदर आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होना, कहीं ना कहीं, और इनको ये गलत भी नहीं लगता। जुपिटर कभी भी अगर गलत काम भी करेगा ना तो सामने वाले इंसान को रियलाइज नहीं होगा कि वो गलत काम कर रहा है। I am मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट सीक्रेट्स बता रहा हूं एस्ट्रोलॉजी के, क्योंकि कई बार क्या होता है एस्ट्रोलॉजर्स कुंडली खोलते हैं और बोलते हैं कि यार जुपिटर यहां पर बैठा है, यहां पर सब अच्छा ही होगा। ऐसे नहीं होगा। जुपिटर अगर अच्छे तरीके से काम कर रहा है तो अच्छा होगा, बट अगर जुपिटर is not benefic, जैसे मकर लगन के लिए जुपिटर बेनिफिक नहीं है, और अगर जुपिटर अफ्लिक्टेड पोजीशन के अंदर बैठा है तो इंसान को ऐसा भ्रम होगा कि वो सारे अच्छे काम कर रहा है, बट वो अच्छे काम नहीं कर रहा होता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, अ, कोई एक शादी के अंदर है और शादी अच्छी नहीं जा रही है, फॉर एग्जाम्पल कोई डोमेस्टिक वायलेंस नहीं है, कुछ भी नहीं है, बट अच्छी नहीं जा रही है, तो कोई संत बाबा मिल जाएंगे इनको जो शायद से हो सकता है कि वो इतने अच्छे ना हो, या फिर कोई ऐसा एडवाइजर इनको मिल जाएगा जो उनको बोलेगा आकर कि नहीं आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर सकते हो, आपका रिलेशनशिप वैसे भी अच्छा नहीं है, आप 10 लोगों के साथ जाकर नहीं सो रहे हो, आप किसी एक के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर रहे हो, you are in true love with that person. I have, I have seen these cases in regular consultations actually, और मैं बहुत दुख के साथ मैं उनको समझाने की कोशिश करता हूं कि आप गलत काम कर रहे हैं, बट आपको रियलाइजेशन नहीं है क्योंकि आपका जुपिटर सही तरीके से प्लेस्ड नहीं है। तो जुपिटर और चंद्रमा के अंदर आप देखेंगे यही डिफरेंस है कि जब भी जुपिटर चंद्रमा साथ में आकर बैठ जाएंगे तब कोई ना कोई चीटिंग का योग बनता है, या तो ये चीटिंग कर सकते हैं अगर खराब है, या तो इनके साथ चीटिंग होती है क्योंकि ये बहुत ज्यादा दयालु होते हैं। दूसरा, अगर ये पॉजिटिव कॉम्बिनेशन के अंदर बैठा हुआ है, आपको अपने चंद्रमा को बैलेंस करना है, बहुत सिंपल रेमेडी है, बिलीव मी, आप ये रेमेडी करके देखो, अपने मदर से जाकर बात करो और अपनी मदर को बोलो कि कोई भी जो भी आपको ऑयल पसंद है, what ever oil, second house से आप ऑयल को देखते हैं, but that theory is different, again I will come to that on a different day. कोई भी आप मदर को अपने ऑयल लेने बोलिए, ऑयल लेने के बाद अपनी मदर को बोलिए कि उस ऑयल को थोड़ा सा गर्म करे और आपके सिर के अंदर वो मसाज करेंगे आपकी मदर, that's it. क्या होता है ना, आप समझिए कि हाथ जो होते हैं, हाथ के अंदर पंच तत्व की एनर्जी होती है। आप देखेंगे कि ये जो फिंगर है ये जुपिटर की फिंगर है, this finger is of Saturn, this finger is of, uh, sun, this finger is of Mercury, ये this is अग्नि तत्व, this is शुक्र, this is चंद्रमा, this is अंदरूनी मंगल, बाहरी मंगल, और बाकी के राहु और केतु, सब कुछ आपके हाथ के अंदर होता है। और ऑयल का जो एलिमेंट होता है वो मार्स होता है, मंगल। अब आप देखेंगे कि चंद्रमा जो होता है वो मंगल की राशि के अंदर, नीच राशि के अंदर बैठा है। चंद्रमा आपके मदर का कारक होता है और यहां पर आप शनि देव को यानी कि ऑयल को, सैटर्न मार्स के कॉम्बिनेशन को बैलेंस करने की कोशिश करते हो। ये बहुत सिंपल रेमेडी है, it is a very simple remedy.
कोई ऑयल गर्म करिए, अपनी मदर को बोलिए कि आपके सिर के अंदर वो ऑयल से मालिश करेंगे, और the moment she starts doing this and you will see slowly and steadily आपका स्ट्रेस लेवल भी डाउन जाएगा, और फिर अपनी मदर की गोद में ही सो जाइए तो आपका सारा काम हो जाएगा। जुपिटर और मून का कॉम्बिनेशन आप ये ट्राई करके देखिएगा, try this and let me know that if it is working for you और not. Very simple remedy. Second remedy which you can do is Jupiter is the karaka for religion, Jupiter is the karaka for your temples, and Chandrama is the karaka for food. आप फूड का डोनेशन करिए जाकर। अगर आप इमोशनली इंबैलेंस हो रहे हैं, बार बार आप बहुत ज्यादा ओवर शेयरिंग कर रहे हैं, कुछ भी प्रॉब्लम आपके लाइफ के अंदर आ रहा है, so try to donate food to the temple. जितना आप फूड का डोनेशन करेंगे टेम्पल के अंदर, मतलब क्या कर रहे हैं आप अपने चंद्रमा को बृहस्पति को दे रहे हैं, तो बृहस्पति का इन्फ्लुएंस यहां पर बढ़ते जाएगा। सिंपल एकदम कॉन्सेप्ट है। या फिर बहुत ही अगर प्रॉब्लम हो रहा है तो फूड डोनेशन भी करिए, मदर का भी काम करिए, और जाकर मंदिर में रेगुलरली आधा घंटा बैठ जाइए। कोई जाप करने की जरूरत नहीं, मन के अंदर विचार आ रहे हैं, मंदिर के अंदर विचार आ रहे हैं, बस। बड़ी ही सिंपल रेमेडी है। मैंने बहुत केसेस के अंदर देखा हुआ है, चंद्रमा जुपिटर है बट बहुत लोग परेशान रहते हैं। परेशान रहते हो, सुबह का दिन निकालो, टाइम निकालो, कोई भी सब, सब काम छोड़ो, जाकर मंदिर में बैठ जाओ, बस कुछ और करने की जरूरत नहीं है। जाओ और मंदिर के अंदर बैठ जाओ। और एक बात याद रखना, चंद्रमा अगर जुपिटर के साथ, अ, चंद्रमा अगर जुपिटर के साथ बैठा हुआ है और अगर मदर की रिस्पेक्ट नहीं करोगे, मदर को अगर दिल से प्रेम नहीं करोगे, और मदर को अगर कुछ भी बुरा भला बोलोगे, मजाक में हो चाहे किसी भी तरीके से हो, आप you will see the worst results. I have seen in multiple cases. चंद्रमा नीच का हो एक बार वो ठीक है, जुपिटर के साथ अगर चंद्रमा बैठा हुआ है तो आपको डिवाइन ब्लेसिंग्स मदर से आ रही हैं। Very very important to understand these things. Okay, so बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज को समझना आपके लिए। Okay, now let's go to the next combination, moon and Venus. अब आप समझिए कि आपको जो आई, मैंने एक सेंटेंस लिखा था, I was just, I keep writing certain things, और जब ये कॉम्बिनेशन सामने आया ना, and when I was writing the notes कि मैं कोर्स में किस तरीके से सिखाऊंगा, so, uh, it was more like, uh, sometimes people think that lust is love and they get so lost in lust that they get mad, मतलब वो पागल हो जाते हैं। ये मैंने इसको पूरे अच्छे तरीके से लिखा था, मैंने इसका विवरण कि मेरे को ये कॉम्बिनेशन अगर दो लाइन में समझाना होगा तो मैं किस तरीके से समझाऊंगा। Very very important to understand. मैंने कई सारे ऐसे केसेस देखे हुए हैं, अ, अ, चार्ट्स के अंदर, जब इंसान 10 साल के डिप्रेशन में है, 12 साल के डिप्रेशन में है, और वो किसी की लड़की जाने की वजह से, किसी के ब्रेकअप की वजह से, या फिर, अ, किसी की शादी टूटने की वजह से, but when I ask them the question, 10 साल बाद जब आदमी डिप्रेशन के अंदर होता है वो झूठ नहीं बोलता, फिर वो बार-बार एक ही बात बोलता है कि यार वो लड़की बहुत खूबसूरत थी, वो लड़का बहुत खूबसूरत था, और वो बार-बार एक ही चीज बोलते हैं, the more beautiful the other person is, the more you go into the depression. तो आप समझिए कि मून वीनस के केस में सबसे पहले तो चीटिंग तो होती है, या तो आप चीटिंग करते हो या आपके साथ चीटिंग होती है। बड़ा ही सिंपल है, I am giving you snapshot predictions. बड़े ही आप अपने चार्ट के ऊपर अप्लाई करके देख लीजिए। अगर यहां पर बृहस्पति का एस्पेक्ट है, लगन के अंदर बृहस्पति आकर बैठा है, तो आप बच जाएंगे चीटिंग से, बट उतने लेवल पर नहीं बचेंगे कि बिल्कुल ही नहीं होगी, थोड़ी मोटी तो आपके साथ होगी होगी। Okay, coming back to the point, शुक्र और चंद्रमा अगर आपके कुंडली के अंदर किसी भी तरीके से कनेक्ट होते हैं या फिर साथ में आकर अगर बैठते हैं तो आप देखेंगे कि this basically this shows that the person is uh, admiring lust more than love. आप देखेंगे कि ये लोग सामने वाले को प्रेम ही इसलिए करते हैं कि वो सुंदर दिखता है, और जिस दिन वो बहुत सुंदर दिखेगा बहुत प्रेम करेंगे, और सुंदर नहीं दिखेगा तो प्रेम के अंदर कहीं ना कहीं कमी हो जाएगी। मटीरियलिज्म से इतना ज्यादा अटैच हो जाते हैं सामने वाले के मटीरियलिज्म से। फॉर एग्जाम्पल, अभी सामने वाला बहुत अच्छे कपड़े पहन रहा है, सामने वाला बहुत खूबसूरत दिख रहा है, तो उनको उनको ऐसे लगने लगेगा कि सच में वो सामने वाले से प्यार करते हैं। और ये आप देखेंगे हर एक का एक ना एक सिनेरियो होता है। जैसे कि आप देखेंगे कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी का अगर मैंने I have seen multiple charts where, जिसे अगर आप क्रिमिनल्स के चार्ट देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे क्रिमिनल्स होते हैं जो 10 साल 20 साल तक घुटते हैं और फिर जाकर वो किसी का कुछ खराब काम कर देते हैं, they kill someone और something like this. But there are certain people के रोड रेज हो गया और सामने वाले को मार दिया। अब आप देखिए कि जान की कीमत क्या रह गई, कुछ भी कीमत नहीं रह गई, बट सामने वाले की मेंटल स्थिति पर दूसरे वाले की जान की कीमत है। एक इंसान ने 20 साल तक सहन करके फिर किसी को मारा और एक इंसान ने सिर्फ रोड रेज के अंदर मार दिया, राइट। सो उसी तरीके से लोगों को ऐसे लगने लग जाता है कि लव और लस्ट में बिल्कुल भी फर्क नहीं है, और वो लस्ट के अंदर इतना ज्यादा डूब जाते हैं क्योंकि उनकी, उनकी जो मानसिक स्थिति होती है, उनका जो स्पिरिचुअलिज्म होता है वो बहुत नीचे होता है। So they consider love as, they consider lust as love. So that is a problem with Shukra and Chandrama, क्योंकि दोनों ही बहुत ब्यूटीफुल प्लैनेट्स हैं। These people are always looking for beauty. ये लोग सामने वालों को सिर्फ ब्यूटी देखने की कोशिश कर रहे हैं। Very very important to understand कि आप समझिए कि हम ना शरीर के अंदर, ये एक शरीर है, सबका शरीर सड़ने वाला है, सारे लोग बूढ़े होने वाले हैं, सबको रिंकल्स होने वाले हैं, सबके बाल उतरने वाले हैं। आप देखिए कि कुछ अच्छा है नहीं, हम मांस से बने हुए हैं, हम खून से बने हुए हैं। आप किसी का खून देखते हैं तो किसी को अच्छा नहीं लगता है, अनलेस एंड अनटिल कोई मेंटली रिटायर्ड हो। हमारे शरीर में हम क्या खाते हैं, क्या होता है, आप सभी को सब चीज़ पता है। तो जो ये बाहरी पहराव है या जो भी चीज़ें हैं, वो शुक्र चंद्रमा वालों को बहुत अच्छे से समझना चाहिए कि आज जो खूबसूरत दिख रहा है कल वो भी बूढ़ा होगा, और अगर आप आज बहुत खूबसूरत हैं और आपको खूबसूरती का बहुत ज़्यादा गुमान है तो आप भी कल जाकर बूढ़े होंगे। Very very important to understand this. तो शुक्र चंद्रमा के लिए सबसे पहला मेरा एडवाइस ये है कि जितना हो सके अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश करिए। Try to find love instead of lust, very important to understand. Secondly कि जब भी शुक्र चंद्रमा के प्रभाव में होगा और चंद्रमा अगर पीड़ित अवस्था के अंदर बैठा हुआ है, अपने आप को ओवर शेयर ना करे। शुक्र चंद्रमा दोनों ही इमोशनल प्लैनेट से ये लोग बहुत ज्यादा ओवर शेयर करते हैं। थर्ड थिंग, कोई ना कोई आर्टिस्टिक टैलेंट आपके पास होना ही चाहिए। जैसे कि आप गिटार बजा रहे हो, आप गाना गा रहे हो, आप भरतनाट्यम कर रहे हो, समथिंग और दी अदर। शुक्र की एनर्जी चंद्रमा के थ्रू होते हुए एक अच्छे लेवल पर पहुंचनी चाहिए। And this can be a biggest blessing as well. आप जैसे कि अगर आप अरिजीत सिंह का चार्ट देखो, आप आतिफ असलम का चार्ट देखो, आप I don't remember the name of the Freddie Mercury का अगर आप चार्ट देखो, माइकल जैक्सन का आप चार्ट देखो, और, और कौन है जिसका मैंने ड, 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 um, जस्टिन बीबर का आप चार्ट देखो, ये सभी चार्ट्स के अंदर आप देखेंगे कि आपको कोई ना कोई शुक्र और चंद्रमा का कंजंक्शन या फिर आपको शुक्र चंद्रमा का पंचम नवम का या कोई ना कोई बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन देखने मिलेगा। देखिए कि चंद्रमा जो होता है ना, वो आपकी फीलिंग्स को रिप्रेजेंट करता है और जो शुक्र होता है कि आप वो कितने ब्यूटीफुल तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं उसको रिप्रेजेंट करता है। जैसे कि मैं अगर एक गाना गा रहा हूं और मैं पेटी लेकर एक गाना गा रहा हूं, मेरे अंदर बहुत इमोशंस है, मैं बहुत अच्छे तरीके से गा पा रहा हूं, everything is very beautiful, that is moon, बहुत रॉ है वो। बट यही अगर मैं गाना स्टूडियो के अंदर जाकर रिकॉर्ड करूं, इसके पीछे दस परकशंस बजें, अब जो बेस्ट लोग हैं दुनिया के जो अपने इंस्ट्रूमेंट के अंदर वो आकर अपना इसके अंदर हिस्सा दे, तो गाने को चार चांद लग जाएंगे। And that is your Venus. So Venus और मून के अंदर क्या होता है, the person has the capacity to produce something uh, from a very raw product to a very exceptional product. That is the reason these people can become greatest of the artists. आपके अंदर वो क्षमता होगी कि आप कोई भी रॉ चीज से बहुत कुछ अच्छा प्रोड्यूस कर सकते हैं जिससे आपके मन को शांति मिलेगी। और ये बात मैं बार-बार कहता हूं कि इंसानों से लगाव होने से बेहतर है कि अपने कला से आप लगाव कर लो। इसलिए मेरे को शुक्र बहुत पसंद है, it is one of my favourite planets. Venus is, whenever I read about Shukracharya, whenever I read about Venus, obsession दिखता है वहां पर कि आप सामने वाले से जो भी आप कर रहे हो उससे आप ऑब्सेस्ड हो जाते हो। शुक्र शनि से ज्यादा हार्डवर्क कर सकते हैं, believe me when I say this. एक आर्टिस्ट इतना हार्डवर्क करता है, एक एक्टर इतना हार्डवर्क करता है, हो सकता है कि बिजनेसमैन उतना हार्डवर्क ना करे, वो कभी-कभी चिल भी करे, because it is always ongoing thought process. जब वो सो रहा है तभी भी वो एक्टिंग ही कर रहा है या गाने गा रहा है, जब वो जग रहा है तभी भी वो एक्टिंग कर रहा है या फिर वो गाने गा रहा है। It is any artistic profession you you see. So शुक्र और चंद्रमा के केस में कोई ना कोई आपका आर्टिस्टिक चीज होना चाहिए और उस पर रिलाई करो। पब्लिक पे रिलाई करने से अच्छा उस आर्टिस्टिक प्रोफेशन पर रिलाई करो, आप जीवन के अंदर बहुत सुख पाओगे, क्योंकि हो सकता है कि लोग धोखा दे बट आपका आर्ट आपको कभी धोखा नहीं दे सकता। एंड सेकेंडली, शुक्राचार्य ने अपने जीवन में बहुत सारे दैत्यों की भले ही मदद की, बट उन्होंने डंके की चोट पे मदद की। उन्होंने कभी ऐसे नहीं कहा कि छुपकर कभी भी कुछ, कुछ भी नहीं किया। और जब बृहस्पति के बेटे अंगिरस को देने की बारी आई तभी भी उन्होंने दिल खोल कर दिया। आप समझिए। So very very important to understand these concepts के अगर आप कोई भी आर्टिस्टिक टैलेंट फॉलो नहीं कर रहे हो तो एक बेसिक गिटार का क्लास लगा लो, एक बेसिक जगह पर जाकर you know try to develop yourself. वो डेवलपमेंट अगर आप करोगे शुक्र चंद्रमा के केस में तो आपको बहुत अच्छा यहाँ पर रिजल्ट देखने मिलेगा। और ज्यादा एक्सपेक्टेशन बंद कर दो लव रिलेशनशिप से। मैंने मल्टीपल केसेस में देखा है कि the people are depressed. अष्टम भाव के अंदर नीच का शुक्र बैठा है चंद्रमा के साथ और बुध देवता आकर, अ, छठे भाव के अंदर बैठ गए हैं, अ, कैंसर राशि के अंदर। अब ये लड़की मेरे को आकर बोलती है कि I am in love with this person. मैं बोलता हूं कि लड़का कौन है, तो लड़के की ऑलरेडी शादी हो चुकी है, लड़के की वाइफ है, लड़के पर केस चल रहा है। अब लड़की ने लड़के पर रेप का केस लगाया हुआ है, बट वो लड़की वो मानने को ही तैयार नहीं है कि he is, he is my man. मैं बोला कि ठीक है आपका लव हो सकता है बट इतना ब्लाइंड आपको नहीं होना चाहिए, मतलब दिमाग कहाँ गया है, बौद्धिक बल खत्म हो चुका है। तो ऐसे केसेस जब मैं देखता हूं तो मुझे मन से दुख होता है। फिर मैं बोलता हूं विष्णु सहस्त्रनाम करो, बुध को ठीक करो, क्योंकि अब बुद्धि ही नहीं बची।
तो ऐसे किसी जब बहुत दुख होता है और फिर ये इंसान के किसी इंसान के 10 साल खा जाता है, कभी किसी इंसान के 20 साल खा जाता है, फिर इंसान दुख में रहता है, ही इज ऑलवेज थिंकिंग मैं क्या करूँ क्या ना करूँ, खुद की लाइफ भी बर्बाद, सामने वाले की लाइफ भी बर्बाद। So these small combinations sometimes can create big havoc in your life. तो इसको समय से पहले बैलेंस कर लो, क्योंकि हम इंसान हैं, हमको किसी ना किसी चीज़ के ऊपर डिपेंडेबिलिटी चाहिए होती है। वी ऑलवेज नीड समवन। हमारे भगवान हर जगह नहीं आ सकते, इसीलिए हमें माँ बाप दिए हैं। तो सबसे पहला प्रेफरेंस माँ बाप का होगा, दूसरा आपके सिबलिंग्स का होगा, तीसरा आपके आसपास के लोग होंगे, और चौथा there is only love to give. Just keep giving love without expecting, things will be all right with you. Now let's come to the next combination, Saturn and moon. अब आप देखिए कि ये कॉम्बिनेशन बड़ा ही, बड़ा ही, बड़ा ही प्यारा कॉम्बिनेशन है अपने आप के अंदर, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन के जो लोग होते हैं ये इतना, इतने ज़्यादा कई बार भर जाते हैं, कितने ज़्यादा उभर जाते हैं कि इनका मन इतना ज़्यादा विचलित होता है कई बार कि ये ऐसा कुछ कर जाते हैं जो कोई नहीं कर सकता। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, ये लोग इतना, इतनी रिस्क टेकिंग एपेटाइट इनकी बढ़ जाती है अगर शनि कुंडली के अंदर बहुत अच्छे तरीके से प्लेस्ड है या फिर, अ, मंगल इसको देख ले। जैसे कि आपने माझी की स्टोरी सुनी होगी, मैंने शायद इसके बारे में पहले भी डिस्कशन किया है कि जो माझी थे जिन्होंने अपने प्रेमिका के लिए पूरा का पूरा, अ, एक पहाड़ तोड़ दिया था। Uh, I don't know, uh, I don't know if you have heard that story और not, but, uh, वो, वो करने का एक ऑब्सेशन, वो करने का एक इतना ज़्यादा वर्कहोलिक, uh, बनना, ये सिर्फ और सिर्फ शनि और चंद्रमा वाले ही कर सकते हैं। अगर आपके कुंडली के अंदर चंद्रमा शनिदेव के साथ बैठे हुए हैं, uh, शनिदेव चंद्रमा से 12वें भाव के अंदर बैठे हुए हैं, अनफा सुनफा योग बना रहे हैं, अगर चंद्रमा, uh, आपके शनि, uh, अगर, uh, शनिदेव आपके चंद्रमा से दूसरे भाव के अंदर बैठे हुए हैं, तो आप देखेंगे आपका जन्म साढ़े साती के अंदर हुआ है। आपका जन्म साढ़े साती के अंदर हुआ है, वर्कहोलिक आपको बनना ही पड़ेगा। There is no work life balance. जो भी लोग बोलते हैं कि वर्क लाइफ बैलेंस होता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। There is only work to do, और अगर आप काम नहीं करोगे तो आप मेंटली इंस्टेबल हो जाओगे। As simple as this. Yes, Manjhi the mountain man, exactly. So अगर आप काम नहीं करोगे, अगर आपको कर्म करने की आदत नहीं है, अगर आप बेड के ऊपर सोए रहते हो, अगर आप थॉट प्रोसेस चंद्रमा के अंदर ही अगर आप गुम हो, तो शनिदेव आपको इतना प्रताड़ित करेंगे कि आप सोच नहीं सकते। और शनिदेव की जो प्रताड़ना है वो मैं नहीं चाहता कि जीवन में किसी को भी मिले, ना मुझे, ना किसी और को, ना भगवान किसी को ना दे, क्योंकि वो मेंटली टॉर्चर हो जाता है इंसान। इसीलिए चुपचाप उठना है। दिन के अंदर अगर आप 10 घंटे काम कर रहे हो, साढ़े सात ही आइए, 12 घंटे काम करो, 13 घंटे काम करो, 14 घंटे काम करो, कोई जरूरत नहीं है नींद लेने की। 3-4 घंटे जो नींद लोगे काम करने के बाद, वो नींद आपको बहुत सुकून की आएगी। I don't know लोग अग्री करेंगे नहीं करेंगे, या फिर इस पे क्रिटिसिज्म आएगा बाद में, क्योंकि लोग ईमेल के अंदर बोलते हैं, पर्सनल मैसेजेस करते हैं कि आपने गलत बोला, but I don't care any which ways. So, uh, um, बहुत इंपॉर्टेंट है because it will work as a remedy for you. आपने देखा होगा कि जो बहुत वर्क लाइफ बैलेंस के ऊपर जो बात करते हैं ना कि मैं इतने ही टाइम काम करूंगा, मैं इसी तरीके से काम करूंगा, जीवन के अंदर कभी कुछ एक्सेप्शनल या फिर एक्स्ट्राऑर्डिनरी अचीव नहीं कर पाएंगे।
सो, बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर शनि आपके चंद्रमा के साथ बैठा है तो कर्म करो, क्योंकि कर्म से ही आपको शांति मिलेगी, और अगर आप कर्म नहीं करोगे तो शांति नहीं मिल पाएगी। बहुत इंपॉर्टेंट। सेकेंडली, शनि अगर चंद्रमा के साथ बैठा हुआ है तो आपके चंद्रमा जो है वो आपके फूड के कारक होते हैं, शनि देव जो होते हैं वो आपसे सबॉर्डिनेट लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं। अब दोनों में से अगर आपको दोनों को सही करना है तो फूड लीजिए और खाना बनाइए खुद के हाथों से, खुद के हाथों से यहाँ पर खाना बनाइए और जाकर अपने सबॉर्डिनेट लोगों को जाकर रेगुलर बेसिस के ऊपर डोनेट करिए। जितना डोनेशन करेंगे फूड का उतना यहाँ पर आपको अच्छा रिजल्ट देखने मिलेगा, because Saturn is the कारका फॉर सैक्रिफाइस। और कई बार तो मैं ये भी कहता हूं लोगों को कि खुद खाना नहीं खाइए और उस दिन जाकर डोनेट करिए, because आपने सैटर्न का भी काम कर लिया, आपने सैक्रिफाइस भी कर दिया, प्लस आपने मून को भी डोनेट कर दिया। इस तरीके से आप रेमेडी को फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हो। मैं फिर से वो बात पर आना चाहूंगा, वर्कोहॉलिक आपको बनना पड़ेगा और जितना वर्कोहॉलिक बनोगे उतना जीवन के अंदर आप आगे जा पाओगे। Very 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 important to understand. इसके अलावा आपके पास और कोई रेमेडी नहीं है। आप अगर ऐसा सोचते हो कि मैं दो तीन घंटा जाकर मेडिटेशन कर लूंगा और मेरे को, मेरे मन को अगर शांति मिल पाएगी, हाँ मिलेगी शांति, बट अगर घर पे कर्म अगर अधूरा पड़ा हुआ है, शनिदेव को कर्म से लेना देना है, शनिदेव का लेना देना मेडिटेशन से नहीं है, शनिदेव का लेना देना सैक्रिफाइस से है। और सैक्रिफाइस के बाद जो संन्यास नहीं आता है, बेसिकली वो कहते हैं ना कि एक वैराग नहीं आया बट वैताग आ गया चीजों से, तो शनिदेव उस तरीके से ऑपरेट करते हैं। वो आपको वैराग नहीं देंगे बट वैताग दे देंगे कि, कि बस काम नहीं किया, और अगर आपको लगता है कि मैं मेडिटेशन कर लूं बैठकर, घर पे रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल नहीं की है और अगर चिल करूं मैं आराम से, कभी नहीं होगा। It you have to work all day and you have to become a workaholic. And if you become a workaholic, you will see that this, uh, placement will get better, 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 and you will, you can sleep in peace. Very important to understand. आप मेरी, मैं आपको बहुत दिल से ये बात बता रहा हूँ और डिकोड करने में बहुत समय लगता है। जब एक एक श्लोक मैं लेकर बैठता हूँ और मैं उसको मल्टीपल चार्ट्स पर अप्लाई करता हूँ, फिर आकर मैं आपसे बात करता हूँ। तो मैं ऐसे ही आपसे बात नहीं कर रहा हूँ और ये मैं खुद के लाइफ पे अप्लाई कर रहा हूँ। मेरी साढ़े साती चल रही है, I, you, you see what I do all the, all day. Any which ways, coming back to the point, workaholic होना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। एक बार जीवन के अंदर नंगे पांव शनि शिंगणापुर जाकर आइए। शनिदेव का मंदिर है महाराष्ट्र के अंदर शिरडी के पास, वहां से, अ, तकरीबन डेढ़ घंटा दूर है। आप यहाँ से शिरडी जा सकते हैं, जहां पर साईं बाबा के भी आप दर्शन कर सकते हैं अगर आपको करने हैं तो। और फिर वहां से शनि शिंगणापुर है। नंगे पांव शनि शिंगणापुर एक बार जाइए अगर आपके साढ़े साती चल रही है, आप बहुत अगर प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, जाइए शनिदेव से प्रार्थना करिए और मांगिए कि मुझे अच्छा कर्म करने का मौका दें ताकि मैं इस, अ, जो कर्म जो अभी फलित हो रहा है, जो अभी का ऋणानुबंधन है, उससे आप बाहर आ पाए। Shani Shingnapur, not Shani Shingnapur, Shani Shingnapur, okay. So yes, I am going next month, lots of blessings to you. So Shani Shingnapur जाकर आइए, शनिदेव से वहां पर जाकर प्रार्थना करिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर वहां से अगर आप मंगलनाथ जा सकते हैं, जो कि उज्जैन के अंदर एक टेम्पल है मंगलनाथ, जो मंगल देव के लिए। सैटर्न और मार्स एक बार आपके बैलेंस हो पाएंगे, आप एक बार एटलीस्ट रात को सो पाएंगे, ठीक है। तो शनि और चंद्रमा का जब कॉम्बिनेशन होता है तब आपको ये करना होगा।
Now let's come to the another combination. कौन सा कॉम्बिनेशन बताया बचा है अभी? Mars and Moon. अब आप देखिए कि मार्स और मून के केस के अंदर एक बात तो तय है कि अगर आप वर्कआउट नहीं करोगे, अगर फिजिकल एक्टिविटी नहीं है, शरीर से अगर सैटर्न का इन्फ्लुएंस नहीं निकल रहा है, पसीना अगर नहीं निकल रहा है, तो आपको प्रॉब्लम देखने मिलेगी। आप अगर एक जगह पर बैठे हो और अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो रेगुलर बेसिस पे, if you are not running, walking, कोई भी अगर कोई भी प्रकार की अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो तो प्रॉब्लम देखने मिलेगा। अब यही अगर कॉम्बिनेशन बृहस्पति की राशि के अंदर बन जाता है तो मैं सामने वाले को कहूंगा कि आप पंद्रह मिनट एक्सरसाइज करो फिजिकल, और नहीं तो आप अगर जुपिटर की राशि के अंदर बैठा है तो आप प्राणायाम करो, because Jupiter आपके प्राणवायु का कारक बनता है, और अगर प्राणवायु को बैलेंस कर लोगे तो आपके जीवन के अंदर आपको काफी हद तक आपको बैलेंस देखने मिलेगा। अब जो लोग कहते हैं कि चंद्रमा और मंगल, चंद्र मंगल लक्ष्मी योग बनाता है, very important to understand this thing कि हमेशा वो लक्ष्मी योग नहीं बनाता है। आप देखिए कि आप में से कितने लोग होंगे जिनका शनि चंद्रमा का और मंगल का कॉम्बिनेशन बनेगा, बट आप लोग हो सकता है कि you won't be this happy, इतना पैसा नहीं होगा आपके पास। समझिए ये क्या बताने की कोशिश करता है। मंगल एक उतावला प्लैनेट है, मंगल को आज काम करना है, मंगल को आज एग्रेशन दिखाना है, मंगल को इसी समय सब चीजें चाहिए। जो इंसान बोलेगा कि मैं ये कर्म दस साल के अंदर करके दूंगा, मंगल बोलेगा कि मुझे यही कर्म छह महीने के अंदर करना है। इलॉन मस्क का एक कोट है कि if you are working, you know, if you tell me that I should achieve this target in ten years, I will try to achieve it in six months. कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि हो सकता है कि वो टारगेट अचीव करने दो साल लग जाएं, बट कम से कम दस साल तो नहीं लगे, उन्होंने बहुत सारा टाइम सेव किया। ठीक है, मंगल एक फास्ट मूविंग प्लैनेट है, चंद्रमा आपके लिक्विड कैश का प्लैनेट होता है। ऐसे लोग जो होते हैं, चंद्रमंगल लक्ष्मी योग इसको इसीलिए कहा गया है क्योंकि ऐसा इंसान उतावला होता है, ऐसा इंसान बैठ नहीं सकता, इसीलिए वो मल्टीपल चीजें जीवन के अंदर ट्राई करेगा, और जब वो मल्टीपल चीजें ट्राई करेगा तब आप देखेंगे कि उसको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वे के अंदर सक्सेस मिलेगा, तो flow of money will be maintained. This is the only reason of the Lakshmi Yoga. Now try to understand this thing कि चंद्रमा अगर बहुत ज्यादा अफ्लिक्ट हो जाए इसके अंदर तो पर्सन इरिटेट हो रहा है, अभी उसके मुंह पर पिंपल्स आ रहे हैं, उसके बॉडी के अंदर रैशेज हो रहे हैं, वो इरिटेट होकर कुछ भी काम नहीं कर रहा है, वो उल्टा गुस्से गुस्सा उस पर बाहर निकाल रहा है। Something like this can happen as well. So it is not always, Chandramangal is not always a Lakshmi Yoga unless and until आप पे, आपके ऊपर शुक्र की ब्लेसिंग हो या फिर महालक्ष्मी की ब्लेसिंग हो या अच्छे घरों के अंदर अगर ये बन जाए तो ये लक्ष्मी योग की तरह काम करेगा। Very important to understand. तो कभी भी कुंडली देखकर ऐसे नहीं बोलना है कि चंद्रमा और मंगल साथ में बैठे लक्ष्मी योग बनेगा, बहुत ज्यादा पैसा कमाएंगे। लगन के अंदर शनिदेव आकर बैठ गए और चंद्र मंगल का लक्ष्मी योग भी अगर बन गया कुंडली के अंदर, तो लगन तो बहुत बहुत स्लोली चल रहा है। इंसान सोच रहा है कि यार मैं ये बाद में काम करूंगा, कल काम करूंगा, सैटर्न का इन्फ्लुएंस है। और अगर यही चंद्रमा और मंगल साथ में आकर बैठे तो मन के अंदर सोच रहा है कि मेरे को अभी करना है, तो ये एंग्जाइटी क्रिएट करेगा उल्टी। Did you get the point? तो अगर आपको चंद्रमा और मंगल को बैलेंस करना है, एक घंटा रेगुलर वर्कआउट, एक घंटा रेगुलर बेसिस के ऊपर वर्कआउट, शरीर के हर एक अंग को ढीला करिए, स्ट्रेचिंग करिए, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सेकेंडली देखिए, चंद्रमा जो है ना वो मंगल के राशि के अंदर नीच के होते हैं और मरण कारक स्थान के अंदर आते हैं, और आपके जो मंगल देवता है वो आपके चंद्रमा के राशि के अंदर जाकर नीच के होते हैं। अब अगर आपको इस कॉम्बिनेशन को बैलेंस करना है तो आपके घर के अंदर सिर्फ एक ही जगह होती है जहां पर मंगल का सबसे ज्यादा तत्व होता है। बताइए वो कौन सी जगह है?
एग्जैक्टली, हमने इसके ऊपर पहले भी बात की है। वो किचन होता है आपका, क्योंकि किचन जो होता है वहाँ पर अग्नि होती है, वहाँ पर मंगल का वास होता है और वहाँ पर हम खाना बनाते हैं जो कि चंद्रमा। अपने हाथों से खाना बनाइए और खाना बनाकर डोनेट करना शुरू कर दीजिए। अब इसके अंदर ना बड़े ही स्पेसिफिक रेमेडीज हैं। अगर आपको घर के आसपास कोई ट्रैफिक पुलिस वाला दिखे, अगर आपको घर के आसपास कोई ऐसा पुलिस वाला दिखे कि जिससे आप बात कर सकते हो, जिसको आप रोज़ फीड कर सकते हो, जिससे आप दो मिनट बैठकर बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा, या फिर आपके बिल्डिंग के अंदर कोई जिम ट्रेनर है, जिम ट्रेनर बहुत दूर से आ रहा है, तो आप उस जिम ट्रेनर को भी फीड कर सकते हो। इसके लिए ना करेज की जरूरत पड़ती है। हम क्या समझते हैं कि रेमेडीज है, ऐसा थोड़ी होगा कि पुलिस वाला खा लेगा। आप जाकर ना दस पुलिस वालों से पूछोगे ना तो एक ना एक एक्सेप्ट करेगा, बोलना सर मेरी ये इच्छा है कि मैं देश के लिए कुछ सेवा करूँ, और जाकर इस तरीके से बात करिए और उसको रेगुलरली फूड डोनेशन करना शुरू करिए। You will be able to do that. अगर आप ये सही तरीके से करेंगे, मंगल के तत्वों को बढ़ाइए और you will be able to. Guard को भी दे सकते हैं, एग्जैक्टली गार्ड को भी दे सकते हैं, क्योंकि guard is the combination of Saturn and Mars actually. Unless and until अगर वो गार्ड के पास अगर बंदूक है then it is completely Mars. अगर वो गार्ड के पास बंदूक है then it is completely Mars. और अगर सिर्फ एक डंडा है हाथ के अंदर तो आप समझिए कि it is the combination of Saturn and Mars. अगर चोर आ जाएगा तो शायद से हो सकता है गार्ड सबसे पहले भागे। ओके, सो, uh, मेरे, मेरे से ये सवाल पहले भी पूछा गया है और बड़ा ही इसका आंसर मैंने दिया था वो टाइम पे, but any which ways coming back to the point, so ये आप रेमेडीज कर सकते हैं। फूड आपको इन इन जगहों पर डोनेट करना होगा, आपको uh, अच्छा रिजल्ट यहाँ पर देखने मिलेगा। वर्कआउट करना आपके लिए बहुत ज़्यादा नेसेसरी है। शाम के टाइम पर आप एक काम करिए, ऐसे लोगों को ब्लड से रिलेटेड कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर अगर यहाँ पर बृहस्पति खराब हो जाए तो नाक से खून आना, सिर बहुत ज़्यादा गर्म रहना, हाथ बहुत ज़्यादा गर्म रहना, बुखार बहुत जल्दी आना, ये सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। इसके लिए बड़ा ही एक सिंपल उपाय है, ब्लड को इनको प्योर रखना चाहिए। रात को सोने से पहले एक चम्मच नीम, ये आपके हर एक के लिए, नीम की जो रेमेडी है ये आपके चंद्रमा के बहुत सारे कॉम्बिनेशंस के लिए अच्छा काम करती है। चंद्रमा मर्क्यूरी के लिए भी अच्छा काम करती है, चंद्रमा शनि के लिए भी अच्छा काम करती है, क्योंकि शनि भी, शनि और केतु भी जड़ के कारक होते हैं, और चंद्रमा मंगल के लिए तो ब्यूटीफुली ही काम करती है एकदम। तो आपको एक चम्मच नीम का पाउडर लेना है। नीम का पाउडर आपको लेना है गर्म पानी के साथ, गुनगुने पानी के साथ, after you have your dinner and two hours before you sleep. ये रेगुलर बेसिस पे आप करना शुरू करिए। रेगुलर बेसिस पे आप ये करना शुरू करेंगे, आपका ब्लड क्लीन होते जाएगा, आपका चंद्रमा क्लीन होते जाएगा, एंड हाइड्रेटेड रहना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। This is it. Okay, now let's jump on to the next combination which is moon and Rahu. Now अभी भी आप राहु के कोई भी कारक तत्व को चंद्रमा के अंदर मिक्स नहीं कर सकते, ये बात आपके लिए समझना बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपके कुंडली के अंदर चंद्रमा और राहु साथ में बैठे हुए हैं, या चंद्रमा से नवम या पंचम जाकर राहु बैठे हुए हैं, या फिर राहु, राहुदेव आपके चंद्रमा को आस्पेक्ट कर रहे हैं, यानी कि सप्तम आस्पेक्ट से देख रहे हैं, मतलब चंद्रमा आपके केतु के साथ अगर बैठा हुआ है, in any case very important to understand कि आप ऐसी कोई भी चीज मिक्स नहीं करें राहु की चंद्रमा के अंदर जिससे आपका चंद्रमा और ज्यादा पीड़ित हो। अब अगर आप रेमेडी को सेंसिबली सोचने की कोशिश करेंगे जिस तरीके से मैं आपको सिखा रहा हूं, तो आप कहेंगे कि राहुदेव इंटरनेट को रिप्रेजेंट करते हैं, राहुदेव गेमिंग को रिप्रेजेंट करते हैं, राहुदेव स्मोक को रिप्रेजेंट करते हैं, तो क्या हम स्मोकिंग करने लग जाए, क्या हम गेमिंग करने लग जाएँ, क्या हम इंटरनेट और केतु जो है स्पेशली राहु देव की अगर आप बात करेंगे तो ये एक नॉर्मल प्लैनेट नहीं है, ये एक इल्यूजनरी प्लैनेट है। तो आपको इल्यूजन उल्टा कम करना होता है और ये चंद्रमा से रिलेटेड ही प्लैनेट है। अगर चंद्रमा ही नहीं होता तो ना राहु केतु होते, ना तिथि होती, ना नक्षत्र होते, ना कुछ और होता, क्योंकि चंद्रमा ही नहीं होते तो सत्ताईस बीवियाँ ही नहीं होती और तिथि डिसाइड नहीं हो पाती और ना राहु केतु होते, क्योंकि चंद्रमा के ही नॉर्थ और साउथ नोड राहु केतु है। तो चंद्रमा को हमेशा वो घेरे रखते हैं। इसके पीछे एक एक आप जब शास्त्र पढ़ेंगे इसके अंदर पूरा साइंस एकदम हायरार्किकल वे के अंदर बताया गया है कि चंद्रमा बीच में है और राहु केतु उस तरफ है। राहु आपका फ्यूचर है, केतु आपका पास्ट है। तो आपका मन या तो फ्यूचर की तरफ भागता है, यानी कि या तो राहु देव की तरफ भागता है, या तो केतु देव की तरफ भागता है, या तो पास्ट की तरफ भागता है। बड़ा ही सिंपल है ये कॉन्सेप्ट। तो राहु मतलब आपके फ्यूचर को रिप्रेजेंट करता है। ऐसे लोग हमेशा फ्यूचरिस्टिक थॉट के अंदर होंगे कि फ्यूचर के अंदर क्या करना है, मुझे क्या बनना है। सामने वाला खुद का काम तो नहीं करेंगे बट फ्यूचर के अंदर सोचेंगे, गॉसिप कर सकते हैं, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इमोशनल हो सकते हैं, इमोशनल इंस्टेबिलिटी का प्रॉब्लम देखने मिल सकता है। यहाँ पर अगर मंगल का एस्पेक्ट पड़ जाए, शनि का एस्पेक्ट पड़ जाए या साथ में आकर बैठ जाए, शॉर्ट शॉर्ट ये एंग्जाइटी देता है, खराब हो गया तो पैनिक अटैक्स भी दे सकता है। और अगर खराब हो गया, दशा खराब चल गई, अष्टम की दशा चल गई नवांश के, तो ये आपको क्लिनिकल डिप्रेशन भी दे सकता है मल्टीपल केसेस के अंदर। सो, ये कॉम्बिनेशन को बैलेंस करने के लिए सैक्रिफाइस करना बहुत इंपॉर्टेंट है और डिजायर का सैक्रिफाइस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको आज ये जो कार्मिक रेमेडी बता रहा हूं ना, ये रेमेडी आप सिर्फ उतार कर देखिएगा, सिर्फ अपने जीवन के अंदर उतार कर देखिए and let me know how it is working for you. For example किस तरीके से करना है वो मैं आपको बताता हूं। कुजवत होता है केतु, जो कि मंगल देव की तरह काम करता है, और शनिवत होते हैं राहुदेव, जो कि शनिदेव की तरह काम करते हैं। It is basically it is a more advanced version of Shanidev basically, which has a lot of things but can not provide results like Shanidev. Very important to understand. But sacrifice और डिजायर का कारक आप सेम देखेंगे। आप देखिए कि शनिदेव और राहुदेव के अंदर कभी भी आप सिमिलरिटी अगर फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे ना, आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट दिखेगा। मैं आपको जो भी बता रहा हूं बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, प्लीज बहुत ध्यान से सुनिएगा। शनिदेव आपको रिजल्ट्स देते हैं, ठीक है। आप अगर बहुत कर्म करते हैं, बहुत सेवा करते हैं किसी की, तो शनिदेव आपको एंड में जाकर रिजल्ट्स देते हैं। और जरूरी नहीं है अगर कुंडली के अंदर योग नहीं बन, बनता है तो शनिदेव आपको डिनायल भी बताते हैं। First first point. Second point, Rahudev जो होते हैं वो आपके डिजायर के कारक होते हैं। तो राहुदेव आपको सबसे पहले आपके अंदर डिजायर का प्रज्वलन करते हैं, जहां से शनिदेव का कार्य शुरू होता है। क्योंकि जब डिजायर मन के अंदर आती है, जब राहुदेव आपके डिजायर को कहीं ना कहीं ऊपर लेकर आते हैं, तभी आप उसके लिए काम करते हैं और काम करने के बाद आपको रिजल्ट मिलता है। इसीलिए आप देखेंगे कि दशम भाव के अंदर शनिदेव जो होते हैं वो आपसे कर्म करवाते हैं और ग्यारहवें भाव के अंदर रिजल्ट भी शनिदेव देंगे, बट ग्यारहवें भाव के अंदर वो डिजायर है, कहीं ना कहीं डिजायर है। इसीलिए जो डिजायर का मामला है वो राहुदेव को दिया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट। ये दोनों ही भावों को अगर आप समझ जाएंगे तो शनि और राहुदेव को आपके लिए समझना बड़ा ही ईजी हो जाएगा। Coming back to the point कि आपको अपने डिजायर को गिव अप करना चाहिए छोटे छोटे चीजों के अंदर। जैसे फॉर एग्जाम्पल।
अगर किसी कुंडली के अंदर शनि और राहु पंचम नवम के अंदर बैठे हैं, देख रहे हैं, एस्पेक्ट कर रहे हैं, व्हाटएवर it is, आप अगर फ्लाइट के अंदर बैठे हैं, फ्लाइट के अंदर आकर अगर आपकी कोई लेडी बैठी हुई है और अगर लेडी को आप देख रहे हैं कि वो लेडी देख रही है बाहर कि मेरे को भी फ्लाइट देखना है, आपके पास अगर विंडो सीट है, आपकी डिजायर बहुत ज्यादा होगी कि मुझे विंडो सीट नहीं छोड़नी है, विंडो सीट छोड़ दीजिए, विंडो सीट छोड़ दीजिए, उसको बोलिए कि जहां आपने अपने डिजायर को वहीं मार दिया। राहु देव कहीं ना कहीं आपके कंट्रोल के अंदर आने लग जाएंगे, मन उस पर हावी नहीं होगा। अब कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि आप जो चाहते हैं वो होगा उसके अंदर, because you are taking that step. बहुत फर्क पड़ता है। घर के अंदर अगर पंखा है, मैं बार बार कहता हूं, I myself do this remedy, और मैंने इसके बारे में पहले भी बात किया है। घर के अंदर अगर पंखा है और बहुत अगर गर्मी हो रही है तो पंखे को बंद कर दो। गर्मी हो रही है, गर्मी को सहन करो और पंखे को बंद कर दो, उस डिजायर को उधर ही कंट्रोल करने की कोशिश करो। ये बहुत सिंपल रेमेडी है, करोगे तो आप रिजल्ट पाओगे। जैसे कि, अ, बहुत सारे दोस्त आ गए हैं और दोस्त आकर बुला रहे हैं कि चल भाई आज चिल करते हैं, बाहर जाकर कहीं घूमने चलते हैं। आपको पता है कि you are missing out on something, but अगर आप वो चीज़ को उस समय के लिए कंट्रोल कर लोगे, या फिर अगर आप समझ जाओगे उस समय के लिए कि you know I should control this thing and I should just let them go, अपने आप को बार बार कंट्रोल करने की कोशिश करो हर एक चीज के अंदर। दिन के अंदर ऐसा एक इंस्टेंस करना शुरू कर दो, आपका ये कॉम्बिनेशन धीरे धीरे करके पॉजिटिवली होना काम करना शुरू कर लेगा, क्योंकि आप अपने थॉट प्रोसेस को कंट्रोल कर लोगे। एंड उसके साथ साथ आपके शनिदेव भी बेटर होंगे, क्योंकि आपने यहां पर कुछ ना कुछ सैक्रिफाइस किया, डिजायर कंट्रोल ही नहीं किया बट सैक्रिफाइस भी किया। जैसे कि मेरी बहुत डिजायर थी कि मैं वो विंडो सीट के ऊपर बैठूं फ्लाइट के अंदर जाकर, बट मैंने वो विंडो सीट का सैक्रिफाइस भी किया और किसी और की डिजायर उससे फुलफिल भी हुई। तो आपका राहु बेटर होते गया, because you utilise your Rahu for somebody else's desire, and what you give comes back to you, and that is how you can improve your, um, Rahu and your this combination. This is one of the best remedies which can work out. Second remedy जो आप कर सकते हैं, कैंसर के पेशेंट को, कुष्ठ रोगियों को, या फिर जिनको भी हेल्थ का प्रॉब्लम है उनके लिए आपको कंटिन्यूस डोनेशंस करना है। अगर आप दवाइयां डायरेक्टली जाकर दे सकते हैं तो डायरेक्टली जाकर आपको दवाइयां देनी चाहिए। अपने देखिए, माइंड ना बहुत पावरफुल है, बहुत पावरफुल है आपका माइंड। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज को समझना कि आप सच में अगर जो चीज सोचना चाहें ना तो आप सोच सकते हैं उसके बारे में। आपको पता होता है, you always know whether when you are going to enter the illusion. जब हम एक मूवी देखते हैं ना, तब हमको पता होता है मन के अंदर कि ये मूवी रियल नहीं है, रणबीर कपूर रियल में रॉकस्टार नहीं है, उसके लाइफ के अंदर भी प्रॉब्लम है, वो रियल में जॉर्डन नहीं है, रियल में ऐसा लव एग्जिस्ट नहीं करता है, रियल में ऐसा ऑब्सेशन नहीं होता है। तो आपको ये पता होती है, बट आप तो भी उसके अंदर जानबूझकर डीप जाने की कोशिश करते हैं। आप बार बार उसके अंदर, you know, you try to make it a reality in your head, and you always know that. So you always try to make yourself very comfortable with the position of Rahu. बहुत इंपॉर्टेंट है। आप, मैं आपको एक और एक बेसिक एक्सरसाइज है, आपके कुंडली के अंदर जहां पर भी आपके राहुदेव बैठे हुए हैं ना, आप देखिए इंसान कंटिन्यूसली दिन में उसके बारे में सोचता रहता है। राहुदेव अगर पंचम भाव के अंदर बैठे हैं, वो हमेशा सोचेगा कि मेरे बच्चे कैसे होंगे, मैं मेरी क्रिएटिव स्किल को कैसे डेवलप करूं, मैं किस तरीके से रिलेशनशिप के अंदर आऊं। ग्यारहवें भाव के अंदर बैठे होंगे, हमेशा सोचेगा कि पैसा किस तरीके से बनाऊं, अपने सर्कल को किस तरीके से बड़ा करूं। लगन के अंदर अगर राहुदेव बैठे हैं, हमेशा सोचेगा कि मैं खुद का नाम किस तरीके से आगे करूं, खुद की प्रतिष्ठा किस तरीके से बढ़ाऊं। नव, यही सप्तम भाव के अंदर बैठे पूरे दिन स्पाउस के बारे में सोचेंगे।
You see, so Rahu देव आपको कनेक्ट करने के लिए आते हैं और केतु देव आपको डिटैच करने के लिए आते हैं। तो जब आप केतु का यूटिलाइजेशन करते हो, अपने डिजायर को डिटैच कर देते हो, तो अपने राहु केतु का बैलेंस कर देते हो। तो अपने आप को थोड़ा सहनशील बनाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसीलिए मैं आपको एक बुक भी रेकमेंड करूंगा। नाउ वो मैंने actually there are so many parts of this, but आप कोई भी इंटरनेट पर सर्च करिए और स्टोइज्म पे बुक है, S T O C I S M. एक, I don't know if I am pronouncing it right और रॉन्ग, बट स्टोइस्ट अप्रोच जो होती है इंसान की लाइफ के अंदर कि मिनिमलिस्टिक होना और आपको पता होते हुए कि आप अफोर्ड कर सकते हो फिर भी आप मिनिमलिस्टिक होना। मतलब अगर एक इंसान है, अ, जो अंबानी का बेटा है और अगर फिर वो कहता है कि मैं लैम्बोर्गिनी में नहीं बैठूंगा पर मैं चलकर जाऊंगा, तो फिर वो सैक्रिफाइस होगा। बट अगर आपके पास ऑलरेडी लैम्बोर्गिनी नहीं है और अगर आप दूर से देखकर बोलते हो कि मैंने लैम्बोर्गिनी का सैक्रिफाइस किया, तो इसका कोई मतलब नहीं है। ओके, सो सैक्रिफाइस को रियल सैक्रिफाइस की तरह देखना है आपको कि, अ, जैसे वो आपने स्टोरी सुना होगा कि एक इंसान है वो टैक्सी के पीछे भाग रहा था और बोल रहा था कि मैंने पच्चीस रुपए बचाए, और एक इंसान है जो बस के पीछे भाग रहा था बोल रहा था मैंने पांच रुपए बचाए। तो दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है कि दोनों ने कुछ भी नहीं बचाया, बट परसेप्शन का यहाँ पर डिफरेंस है। तो, अ, don't play with your mind, don't let your mind play with you कि आपको पता है कि ये चीज़ रियल में सैक्रिफाइस करनी है, वो चीज़ रियल में सैक्रिफाइस करो, अपने आप को मैनिपुलेट मत करो। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ को समझना। ओके, चंद्रमा और राहु के अंदर। अब चंद्र और Ketu, now this is one of the one of my favourite combinations as well and not so favourite as well. इसके बारे में जो मेरा रिसर्च रहा है, just give me a second, I drink some water. Okay, so, uh, जितना मेरा इसके साथ तजुर्बा रहा है इस कॉम्बिनेशन के साथ, आप देखेंगे कि चंद्रमा है आपके मन के कारक और केतु जो है वो आपके डिटैचमेंट के कारक हैं। चंद्रमा केतु अगर आपके कुंडली के अंदर साथ में बैठा है, you will have one of the most wonderful experiences of the life. Continuously आपको ऐसे वंडरफुल एक्सपीरियंसेस होते रहेंगे अगर ये अच्छे तरीके से बैठा है, और नहीं तो ये आपको डिटैच करेगा, इतना डिटैच करेगा कि आपको ट्रॉमा हो सकता है इसके लिए, कि कंटिन्यूसली आपको ऐसे फील होगा कि you know that something is not right, मुझे इससे डिटैच हो जाना चाहिए। या तो इंसान अपने आप को आइसोलेट कर देता है, या तो सिचुएशन ऐसी क्रिएट होती है कि उसको आइसोलेट होना पड़ता है लोगों से। Very very important to understand. Moon से अगर नेक्स्ट हाउस के अंदर केतु हो तभी भी आप ये देखेंगे, मून से नवम पंचम के अंदर केतु हो तब भी आप ये देखेंगे, अगर आपका चंद्रमा केतु के नक्षत्र के अंदर बैठा है तब भी आप ये चीजें देखेंगे। अब आपको क्या करना चाहिए, what you need to do, बहुत बेसिक है। Always have this sense of detachment with each and every relationship and you have to practice this continuously. Continuously आपको ये प्रैक्टिस करना पड़ेगा रेगुलर बेसिस पे। आपकी कोई प्रेमिका है, आपका कोई प्रेमी है, आपके कोई भी है, उन आपके मन के अंदर ऐसा भाव होना चाहिए। सबसे पहले ये बात सोचिए कि अगर ये मुझे छोड़ के चला जाएगा तो मुझे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। जब आप इस चीज को एक्सेप्ट कर लोगे तब आप प्योर लव दोगे एकदम, because both purest planets are there. Chandrama is the planet of giving love and Ketu है वो सेल्फलेस प्लैनेट है, तो सेल्फलेस लविंग होते हैं लोग के अपने बारे में ना सोचकर लोगों का भला करना। ये आप जरूर देखेंगे इन लोगों के अंदर बहुत अच्छे ज्ञानी होते हैं, बहुत अच्छे हीलर्स होते हैं। हीलर्स वही लोग बन सकते हैं जो एनर्जी दे सकते हैं। आप देखिए हर कोई हीलर नहीं बन सकता, हर एक के अंदर कैपेसिटी नहीं होती ज्ञान देने की।
बहुत आप समझिए जैसे कि बहुत सारे लोग होते हैं जिनको बहुत ज्ञान होता है, बट जहाँ पर कोई नेगेटिव प्लैनेट का इन्फ्लुएंस आ गया वो ज्ञान कभी नहीं बांटेंगे, वो अपने पास रखेंगे, वो सीक्रेट रखेंगे, वो अपनी लीनिएज के अंदर ही सिर्फ उस ज्ञान को ट्रांसफर करेंगे। मून केतु ऐसा नहीं है, सब चीज दे दो। मून केतु के अंदर प्रॉब्लम एक और है कि ये लोग बहुत ज्यादा खाना वेस्ट कर सकते हैं। दूसरे भाव के अंदर केतु का इन्फ्लुएंस होना, मून केतु कुंडली के अंदर साथ में होना, पानी और खाना बहुत ज्यादा वेस्ट कर सकते हैं। जितना पानी और खाना वेस्ट करोगे उतना प्रॉब्लम जीवन के अंदर पाओगे, उतना चंद्रमा खराब होगा, उतना केतु टेक ओवर करेगा और उतना सिचुएशन आपको खराब देखने मिलेगा। ठीक है, सो ये आपको नहीं करना चाहिए। दूसरा, सेंस ऑफ डिटैचमेंट होना जरूरी है हर एक चीज से, हर एक चीज से इसको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। This is a very difficult thing कि हम किसी से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, कोई भी हो, चाहे वो आपका डॉग हो, आपके कोई फ्रेंड्स हो, और उनके बारे में डिटैचमेंट का सोचना बहुत दुख होता है। और, और ये बात से कई बार डर भी लगता है कि इतना डिटैचमेंट अगर हो जाएगा तो कहीं संन्यास, तो वो लोग ना एक बीच के एक पाथ के ऊपर चलते रहते हैं। तो शिव जी की आराधना करते रहिए, विष्णु सहस्त्रनाम करते रहिए, आपको बहुत अच्छा यहाँ पर फायदा देखने मिलेगा। चंद्रमा को बैलेंस करते रहिए। ऐसे लोगों के अंदर हीलिंग का कोई ना कोई आर्ट होता है, जितना आप लोगों को हील करेंगे उतना आप बेटर रिजल्ट्स यहाँ पर पाएंगे। फिर चाहे, अ, कुछ कोई भी हीलिंग साइंस हो, जैसे कि प्राणिक हीलिंग हो गया, रेकी हो गया, ट्विन हार्ट मेडिटेशन हो गया, और, अ, क्या कहते हैं उसे, शैमानिक थियोरीज हो गई, या फिर, अ, there is something also called, uh, I don't remember the name, quantum, quantum healing और समथिंग, बहुत कुछ नया आया है मार्केट में, इतना मुझे पता नहीं अभी। मैं तीन चार चीज़ें कर, ब्रह्म विद्या हो गया, श्वास नली हो गया, मल्टीपल चीज़ें हैं। कोई भी एक चीज़ पकड़िए और वो चीज़ को कंटिन्यूसली सामने वाले को हीलिंग पहुंचाने की कोशिश करिए, लाइफ के अंदर बैलेंस देखने मिलेगा। So these are the things you should do. चंद्रमा के सारे के सारे हमने, अ, डिस्कस कर लिए कि चंद्रमा को आपको किस तरीके से बैलेंस करना चाहिए, चंद्रमा आप किस तरीके से बेहतर कर सकते हैं। अगर आपके कुंडली के अंदर चंद्रमा बैलेंस्ड होगा तो जीवन के अंदर सब चीजें बैलेंस होगी। चंद्रमा अगर आपका बैलेंस नहीं होगा तो आप देखेंगे कि कुछ भी बैलेंस नहीं हो सकता फिर। और यही चीज अगर आपको ट्रांजिट के अंदर अप्लाई करनी है तो आप ट्रांजिट के अंदर भी अप्लाई करके देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आज के दिन पर चंद्रमा मंगल के साथ आकर बैठा हुआ है, जाइए जिम, जाकर स्वेट आउट करिए अपने आप को, जो भी करना है करिए, मंगल के एक्टिविटीज करिए, आज की जो भी प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे कम होनी शुरू हो जाएगी। चंद्रमा राहु के साथ आकर बैठा है, राहुदेव पाइसिस के अंदर है अभी, और चंद्रमा जब आपका पाइसिस के अंदर जाएगा तो आपको पता होना चाहिए कि इस दिन मैं सैक्रिफाइस करूंगा, इस दिन मैं ये सारे काम नहीं करूंगा। चंद्रमा केतु के साथ जाकर बैठा हुआ है, try to stay isolated from the people, don't talk to the people. Planet को आपको दुख पहुंचाने का मौका मत दो, पहले ही उस चीज को अपना लो। जैसे कि बच्चे को पता होता है कि जब फादर घर के अंदर आ रहे हैं और रात के ग्यारह बज गए, चुपचाप वो उड़कर अगर सो जाए तो फादर को बोलने का मौका ही नहीं दिया उसने, वो पहले ही जाकर सो गया। It is as simple as this. चंद्रमा मर्क्यूरी के अंदर ट्रांजिट कर रहा है, आपको पता है कि मेरे कुछ नए सीखने की पॉसिबिलिटी बनती है, मुझे ये कॉम्बिनेशन को बैलेंस करना है नेचुरल वे के अंदर। जैसे चंद्रमा बुध के ऊपर से गोचर कर रहा है और कुंडली के अंदर चंद्रमा बुध साथ में है, उस दिन इनिशिएशन लो उस चीज का, इनिशिएशन लो कि I want to do this and try doing all those things. चंद्रमा जुपिटर के साथ बैठा है, मंदिर में जाकर बैठो ना। अभी चंद्रमा अगर सूर्य के साथ बैठा हुआ है तो आप देखेंगे कि पावर, नेम, फेम की पोजीशन की जो भूख होती है वो बहुत ज्यादा होती है ऐसे केसेस के अंदर। तो सूर्य की आपको आराधना यहाँ पर करनी चाहिए। चंद्रमा कंबस्ट हो गया तो ये लोग कई बार फील नहीं कर पाते। चंद्रमा और सूर्य के केस में मैंने देखा है कि ये लोग कई बार बहुत अच्छा काम कर जाएंगे क्योंकि ये फील नहीं कर पाते।
क्योंकि जो लोग फील नहीं कर पाते वो वर्कोहॉलिक हो जाते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ काम पर ध्यान देते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ कर्म पर ध्यान देते हैं। उसके अंदर अगर चंद्रमा बेनिफिक हुआ तो they will just, uh, give love to a lot of people and not expect love out of anyone. So this can be very positive. और अगर ये नेगेटिव वे के अंदर मैनिफेस्ट हो रहा है तो सब चीज़ें लेनी है, फिर पावर सूर्य की तरफ बढ़ना है। तो सूर्य चंद्रमा का जब भी कॉम्बिनेशन होगा तो आपको दोनों की आराधना करना इंपॉर्टेंट है, और एकादशी के फास्ट करिए, बहुत आपको हेल्प मिलेगी। दूसरा, सूर्यास्त के बाद खाना खाना बंद कर दीजिए और रात को मिल्क प्रोडक्ट्स खाना बंद कर दीजिए। This is a very good remedy. रात के टाइम पे आपको मिल्क प्रोडक्ट्स नहीं खाने हैं, घी नहीं खाना है आपको, अ, दूध नहीं पीना है, द-, दही नहीं खाना है आपको, मक्खन नहीं खाना है। All the things which are made from milk, आपको वो कोई भी चीज़ें कंज्यूम नहीं करनी है। जीवन के अंदर आपको बहुत अच्छा इसका रिजल्ट देखने मिलेगा। Okay, so does it apply to sun and moon exchange also? No, it doesn't apply to sun and moon exchange because moon combust नहीं हो रहा है। That will act as a positive, uh, combination and now depending upon which lagna और किस तरीके से काम हो रहा है। शनि के लगन के अंदर अलग काम करेगा, बुध देवता के लगन के अंदर अलग ते-, तरीके से काम करेगा। It depends upon that. So I hope आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा कि आप अपने मून को किस तरीके से बैलेंस कर सकते हो। Very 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 important concept this is. Okay, so please let me know that if you understood the concept और not. Understood? Radhe Radhe, Hare Krishna. Radhe Radhe, Hare Krishna, Radhe Radhe, Radhe Radhe, Radhe Radhe. Fantastic, thank you. Radhe Radhe, Hare Krishna. Okay, so ये सेशन हमने एंड किया था 52 मिनट्स, uh, 55 सेकेंड्स। तो मेरे को पता चलेगा कि मेरे को ट्रिम करके कैसे एडिट करके I have to upload this again. Radhe Radhe. You see, you have to practice this, you have to practice this on regular basis. आप प्रैक्टिस करते जाइए इस चीज़ को, आप देखेंगे कि चंद्रमा, चंद्रमा पर जैसे राहु का अगर इन्फ्लुएंस हुआ, आपको पता है ये आपको एक्सेप्शनल कैपेसिटीज दे सकता है। राहु देव आपके जो होते हैं वो आपको, अ, आउट ऑफ लाइफ एक्सपीरियंसेस करवा सकते हैं। जैसे कि, अ, आप कोई ऐसी जगह पर आपको लेकर जा सकते हैं जहां पर कोई और नहीं गया हो, कोई ऐसे आइलैंड्स पर लेकर जा सकते हैं, कोई ऐसे फॉरेन लैंड पर लेकर जा सकते हैं। It can give you beautiful experiences. But वो एक्सपीरियंस जब आप करोगे ना, तब आपके मन के अंदर वो भाव होना चाहिए कि ये एक्सपीरियंसेस मुझे भगवान ने दिए हैं। अगर हम अप्रिशिएट नहीं करना सीखेंगे ना तो ये प्रॉब्लम होने लगेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ, मैं चाहे तो पंखा ऑन कर सकता हूँ, मुंबई के अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी है, but I am, I am forcing myself not to do this because, uh, हो सकता है I have to take a shower after this because मुझे वैसे भी पसीना ज़्यादा आता है, I am, uh, um, I have Mars, uh, martial characteristics है, so I am not putting on the fan. But मुझे पता है कि ये जो कंट्रोलिंग की जो आदत है, जब मैं रात को पंखा शुरू करूंगा तो मेरे अंदर ग्रेटफुलनेस जनरेट होगी, और जब मेरी ग्रेटफुलनेस जनरेट होगी तब जो डिजायर जो, जो मेरी फुलफिल हो रही है नेचुरली, उसके लिए मैं और ज़्यादा ग्रेटफुल होऊंगा। और अगर मैं ज़्यादा ग्रेटफुल होऊंगा तो मेरे वाइब्रेशन यूनिवर्स तक पहुंचेंगे, because grateful vibration when they reach to universe, ये the things multiply, and that is how you balance your planets. It works in this way. So The people who understand manifestation, the people who understand the theories, it is all connected to the astrology. And when you use all these things in astrology, astrology becomes more wider and more beautiful. It is not only about mantras and tantras, it is more, it is also about the way of life, karmic remedies and all of those things. So I hope आपको बेसिक समझ में आया होगा कि किस तरीके से काम करता है। राधे राधे, हरे कृष्णा, राधे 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 राधे। Hmm. What about sacrificing big des- desires? Try by doing it, try by doing small things first. Uh, पहले ही बड़ा मत सोचो, आज, आज ही 100 करोड़ कमाना है ऐसे नहीं होता है। पहले 1 लाख कमाओ और पहले छोटे डिजायर के बारे में सोचो, बड़े डिजायर का आंसर आपको अपने आप मिल जाएगा। उधर आपको समझ में आ जाएगा कि क्या वो इतना महत्व रखता है या नहीं रखता है आपके लाइफ के अंदर।